स्टूडेंट्स सो स्टूडेंट्स हम लोग ने Chaucer's Prologue to the Canterbury Tales complete कर लिया टुडे और हमने स्पेंसर की बायोग्राफी देख ली। Today we will be looking at the summary of the poem the Faerie Queene. It is an allegorical poem, मतलब जिसके कोई हिडन मीनिंग्स होते हैं, मतलब स्टोरी के हिडन मीनिंग्स होते हैं, करेक्टर्स जो हैं वो किसी वर्च्यू को, वॉइस को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, उनके कोई हिडन मीनिंग्स होते हैं, किसी अंडरलाइन मीनिंग्स होते हैं, किसी चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। और ये एक एपिक पोएम है, it is an epic poem. Epic होती है लॉन्ग नैरेटिव पोएम, एक लॉन्ग पोएम होती है। तो इस ये कैंटोज़ में डिवाइडेड है। ये इसके कैंटोज़ में हम आज अभी समरी देखेंगे कैंटोज कैंटो वाइज। तो कैंटो क्या होते हैं? कैंटो जस्ट सेक्शंस कह लें आप, जैसे सेक्शंस में डिवाइडेड है क्योंकि ये बहुत लंबी पोएम है, एपिक पोएम जो है, तो कैंटोज़ में डिवाइडेड है। तो हम पहले इसकी समरी देख लेंगे, उसके बाद हम इसकी जो है वो पोइट्री को पढ़ेंगे, इसकी रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन को पढ़ेंगे। पहले हम इसकी समरी देख लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चंस जो है वो जो है हल करने में जो है आसानी हो। सो let's start. असल में ये शुरू होती है जब स्टोरी, तो इसके अंदर जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कौन है? एक है the Red Cross Knight is the protagonist. Actually the protagonist is King Arthur. King Arthur इस पूरी जो बुक्स हैं, जितनी भी ये बुक्स हैं, उनका जो प्रोटैगनिस्ट है वो किंग आर्थर है। पर बुक वन का प्रोटैगनिस्ट जो है, क्योंकि हमारे सिलेबस में बुक वन है और बुक वन का प्रोटैगनिस्ट है Red Cross Knight. Red Cross Knight जो है वो होलीनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, होलीनेस को। और दूसरी कैरेक्टर जो है वो जो मेन कैरेक्टर है वो है योना। योना जो है वो ट्रूथ को रिप्रेजेंट कर रही है। और इसमें एक, क्योंकि इसका नाम है फेरी क्वीन, तो Faerie Queene itself is actually the queen of England, Queen Elizabeth one. Queen Elizabeth one जो who was the queen of England in Renaissance age, तो वो थी, उसको रिप्रेजेंट करी थी क्वीन जॉर्जियाना, इस फेरी लैंड की क्वीन, जो यहाँ पे इस फिक्शन में, इस वर्क में, इस पोएम में उसका नाम है क्वीन जॉर्जियाना, और वो रिप्रेजेंट करी है क्वीन एलिजाबेथ वन को। और जो फेरी लैंड है, जो ये फेरी लैंड की स्टोरी है, वो फेरी लैंड एक्चुअली इंग्लैंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, इंग्लैंड की स्टोरी के बारे में। और रेड क्रॉस नाइट जो है वो ट्रू क्रिश्चियन है और वो होलीनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। योना जो है, जो कि इसके साथ होती है, वो ट्रूथ को रिप्रेजेंट कर रही है। तो जब स्टोरी शुरू होती है, बुक वन स्टार्ट होती है, तो उसमें क्या होता है कि Gloriana queen of fairy land जो है वो एक टास्क देती है किंग ऑफ होलीनेस को, जिस यानी कि रेड क्रॉस नाइट को। उसको रेड क्रॉस नाइट इसलिए कहते हैं क्योंकि उसके ऊपर, उसके शील्ड के ऊपर रेड क्रॉस बना हुआ है, ब्लड से रेड क्रॉस बना हुआ है, इस वजह से उसको रेड क्रॉस नाइट कहते हैं। तो रेड क्रॉस नाइट को एक वो टास्क देती है क्वीन ग्लोरियाना कि वो एक मेडन है, एक लड़की है, उसके माँ बाप को एक ड्रैगन से बचाएं। तो वो इस टास्क को पूरा करने के लिए ये जो यंग नाइट है, रेड क्रॉस नाइट सोल्जर जिसको आप कह सकते हैं, मिडीवल सोल्जर, वो निकलता है जर्नी पर और उसके साथ होती है एक ब्यूटीफुल यंग लेडी जिसका नाम योना होता है और उसके साथ एक ड्वार्फ होता है। ड्वार्फ किसको कहते हैं? बोने जो होते हैं उनको कहते हैं। जब वो रास्ते में जा रहे होते हैं, अपनी जर्नी पर निकलते हैं ट्रैवलर्स, तो वहाँ पे एक स्ट्रॉम आ जाता है, एक तूफ़ान आ जाता है और फिर उनको ना एक फॉरेस्ट में जाना पड़ता है। वहाँ पे उनको फॉरेस्ट में चले जाते हैं अपने आप को कवर करने के लिए। और जब स्काई जो है क्लियर होता है तो वो अपने आप को देखते हैं कि वो गुम हो गए हैं। फिर वहाँ पे वो एक कह लें आप गार सी होती है, डेन में पहुँचते हैं, वो होती है डेन ऑफ एरर। एरर की, एरर एक मॉन्स्टर होता है, उसकी एक गार होती है, वो वहाँ पहुँचते हैं। योना जो है वो रेड क्रॉस नाइट को मना करती है कि वो उसके अंदर ना जाए क्योंकि वो उसको लगता है कि ये किसी बीस्ट की गार है, लेकिन जो रेड क्रॉस नाइट है वो अंदर चला जाता है। <clears throat> अंदर जाके वो उसको, वो वाकई देखता है कि अंदर मॉन्स्टर होता है, मॉन्स्टर एरर होता है और उसके जो ये मॉन्स्टर के साथ उसके छोटे बच्चे होते हैं जो उसके, जो उसका खून चूस रहे होते हैं। तो ये उस मॉन्स्टर को मारने में कामयाब हो जाता है, उसकी गर्दन काट देता है। बाद में जो है ये यंग उसके जो बच्चे होते हैं वो अपनी मरी हुई माँ का खून पीते रहते हैं जब तक कि वो फट नहीं जाती। फिर ये जो नाइट होता है और अपने कंपेनियंस के साथ यानी कि यूना के साथ और उस बोने के साथ जो है वो आगे चला जाता है। रात हो जाती है, फिर उनको एक ओल्ड हर्मिट मिलता है। वो वहाँ पे जो है ना ओल्ड हर्मिट के पास जो है वो उनको ना, ओल्ड हर्मिट जो होता है ना वो उनको कहता है, साधु जिसको कहते हैं आप समझ लेना, वो मिलता है उनको। वो उनको कहता है कि वो उसके पास एक इन है, उसके पास उसमें ठहर जाएं। अच्छा, वो वहाँ ठहर जाते हैं। ये हर्मिट असल में होता कौन है? इसका नाम होता है आर्ची मैगो। इसको याद रखिएगा, ये आर्ची मैगो है। आर्ची मैगो जो है ये ब्लैक सॉर्सरर होता है, काला जादूगर कर, काला जादू करता होता है। और ये क्या करता है कि अब ये रेड क्रॉस नाइट जो कि होलीनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, योना जो है वो ट्रूथ को रिप्रेजेंट कर रही है, तो वो होलीनेस को ट्रूथ से अलहदा करने की कोशिश करता है। उसके लिए वो प्लान बनाता है। प्लान क्या बनाता है वो? वो दो स्पिरिट्स को जो है ना वो पहले जनरेट करता है, दो स्पिरिट्स बनाता है। पहले वो क्या करता है कि फॉल्स ड्रीम्स पैदा करता है। मॉर्फियस मॉर्फियस के ज़रिए से वो फॉल्स ड्रीम्स पैदा करता है। मॉर्फियस यानी कि गॉड ऑफ स्लीप है मॉर्फियस जो है। और वो क्या करता है कि रेड क्रॉस नाइट के ख्वाब में आता है, उसके अंदर लव और लस्ट के जो है, जो जज्बात जो है डिज़ायर्स पैदा करता है। और एक जो है वो जो स्पिरिट होती है उसको वो योना की शक्ल दे देता है, योना जो होती है। तो जब रेड क्रॉस नाइट उठता है तो वो देखता है कि योना जो है उसके पास बैठी है और उसको किस करने की कोशिश कर रही है। लेकिन नाइट जो है क्योंकि वो होलीनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो उसकी टेम्पटेशन को रोकने की कोशिश करता है और फिर से सो जाता है। फिर आर्ची मैगो जो है वो एक नया जाल बिछाता है और वो क्या करता है कि एक स्पिरिट को जो है वो योना, एक स्पिरिट को योना बना देता है। वो स्पिरिट होती है असल में, वो कोई उसकी कह लें बदरू होती है जो होती है, वो योना नहीं होती। योना असल असल वाली योना जो है वो आराम से वहीं पे सो रही होती है। तो वो एक को योना बना देता है, दूसरी स्पिरिट को कोई नाइट बना देता है और वो दोनों को साथ वहाँ पे, वो दोनों को वहाँ सुला देता है। तो फिर जब रेड क्रॉस नाइट को फिर वो जगा देता है आर्ची मैगो, और जब वो उठता है तो वो देखता है कि योना जो है वो किसी और के साथ है। तो वो ये देख के नाराज़ होता है, वो दुखी होता है कि योना ने अपना विर्चू जो है ना वो ख़राब कर लिया है। तो वो उसको छोड़ कर जो है वो सुबह होती है तो रेड क्रॉस नाइट योना को वहाँ पे छोड़ कर चला जाता है गुस्से में आके उसको ये सब देख के। हालांकि असली योना को उसमें कोई जो है कसूर नहीं होता, उसको पता ही नहीं होता। तो जब सुबह उठती है योना और वो देखती है कि उसका नाइट जो है वो उसके पास नहीं है, तो वो उसको ढूंढने के लिए निकल जाती है। आर्ची मैगो अपनी स्कीम्स को एंजॉय कर रहा होता है और फिर अब वो क्या करता है कि वो ख़ुद जो है वो रेड क्रॉस नाइट बन के योना के पीछे निकल जाता है। आर्ची मैगो जो ब्लैक जादूगर यानी कि काला जादू करने वाला है, उसकी बात हो रही है। फिर रेड क्रॉस नाइट जो है वो इधर उधर फिर रहा होता है। फिर वहाँ पे उसको एक और नाइट मिलता है जिसका नाम होता है सेंस फॉय। इसको याद रखिएगा, ये सेंस फॉय है, आगे सेंस लॉय भी आएगा जो उसका भाई होगा। सेंस फॉय जो कि अपनी लेडी के साथ ट्रैवल कर रहा होता है और रेड क्रॉस नाइट की उसके साथ लड़ाई हो जाती है और रेड क्रॉस नाइट जो है वो सेंस फॉय को मार देता है और जो वुमन उसके साथ होती है, जो लेडी उसके साथ होती है, उसको अपनी प्रोटेक्शन में ले लेता है। और वो लेडीज़ होती है, वो लेडी उसको बताती है कि उसका नाम है फिडीसा, फिडीसा, ओके, फिडीसा वो कहती है मेरा नाम है और वो कहती है कि मैं डॉटर हूँ emperor of the west, emperor of the west की मैं बेटी हूँ। रेड क्रॉस नाइट जो है कसम खाता है कि वो उसकी प्रोटेक्ट करेगा। फिर क्या होता है कि ये दोनों जा रहे होते हैं और ना ये दोनों फिडीसा और रेड क्रॉस नाइट जो है, रेड क्रॉस नाइट फिडीसा की तरफ थोड़ा अट्रैक्ट भी होता है, वो बहुत ब्यूटीफुल होती है। तो ये दोनों एक दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं। ये देखते हैं कि जब ये दोनों दरख्त के नीचे बैठते हैं तो दरख्त के ऊपर से ना खून के कतरे गिर रहे होते हैं।
ये सारा कुछ एक फेरी लैंड है, फेरी सब कुछ फेरी लैंड है, तो इसमें इस तरह की चीज़ें होंगी, स्पिरिट्स हो गई, इस तरह की चीज़ें। तो जब वो देखता है कि वो ट्री बोलने लगता है, वो ट्री बातें करने लगता है, वो ट्री बताता है कि मेरा नाम फ्रेडोबियो था और मैं एक लड़की को पसंद करता था, ब्यूटीफुल लड़की को, उसका नाम फ्रेलिसा था, फ्रेलिसा था, और जो कि अब मेरे साथ वाला ट्री बन गई है, मैं भी ट्री बन गया हूँ, वो फ्रेलिसा भी ट्री बन गई है। ट्री उसको ये बताता है रेड क्रॉस नाइट को। तो कह रहा है कि एक दिन फ्रेडोबियो जो है वो एक नाइट को मारता है और उसकी जो लेडी है उसको विन करता है, जैसे कि अभी अभी किसने किया है, रेड क्रॉस नाइट ने किया है, उसने एक नाइट को मारा और उसकी लेडी को साथ ले गया। यही काम वो दरख्त उसको बताता है मैंने किया, लेकिन वो लेडी जो थी बाद में ड्यूसा निकली, वो ड्यूसा थी निकली, और वो ड्यूसा एक्चुअली में है कौन? ड्यूसा ये वही फेडिसा है जो कि अब किसके साथ फिर रही है, रेड क्रॉस नाइट के साथ। और ये ड्यूसा जो है ये इवल विच है, चुड़ैल है वो। So Dusa turned Fraelissa into tree. ड्यूसा ने फ्रेलिसा जो इस दरख्त की महबूबा थी फ्रेलिसा, उसको दरख्त में बदल दिया, so that they could have Fradobio for herself, ताकि वो फ्रेडोबियो को अपने लिए रख सके। लेकिन फ्रेडोबियो ने जब इस विच को असल रूप में देखा तो वो भागने की कोशिश करता है, तो फिर ये जो होती है विच, ये उसको भी दरख्त बना देती है। तो जब फ्रेडोबियो जो है अपनी स्टोरी जो है ख़त्म करता है तो फेडिसा जो है फेंट होने का नाटक करती है। फेडिसा कौन? जो कि रेड क्रॉस नाइट के साथ होती है, जिसको रेड क्रॉस नाइट ने सेंस फॉय से लड़ाई करके बचाया होता है। तो वो फेडिसा जान के बेहोश होने का नाटक करती है क्योंकि उस क्योंकि वो फेडिसा ही ड्यूसा है और वो ये नहीं चाहती कि उसका राज जो है वो खुल जाए कि वो ड्यूसा है, और वो फेंट होने का नाटक करती है। और रेड क्रॉस नाइट क्योंकि इतना इतना नेक है, वो इसमें कोई कनेक्शन नहीं बनाता और वो अपनी जर्नी पे कंटिन्यू करता है। तो ये फर्स्ट टू कैंटोज़ की स्टोरी है जिसमें हमारे पास कुछ कैरेक्टर्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस हुए हैं। एक ड्यूसा है जो कि डुप्लिसिटी को रिप्रेजेंट कर रही है। ड्यूसा डुप्लिसिटी को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी कि कह लें आप धोखे को रिप्रेजेंट कर रही है, वो है ही धोखेबाज, क्योंकि एक एलिगरी है। नाइट जो है वो होलीनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, योना जो है वो ट्रूथ को रिप्रेजेंट कर रही है, जॉर्जियाना जो है वो क्वीन एलिजाबेथ वन को रिप्रेजेंट कर रही है। ये तीन तरह की एलिगरी इसमें है, एक तो मॉरल एलिगरी है, एक स्पिरिचुअल एलिगरी है, आ, मतलब रिलीजियस एलिगरी है, और एक जो है वो पॉलिटिकल एलिगरी इसमें है। तो ये थी फर्स्ट कैंटो की जो है वो समरी। तो नेक्स्ट हम नेक्स्ट समरीज देखेंगे बाकी कैंटोज की।